अस्सलामुअलैकुम and hello viewers, welcome to Rukhsar's food. आज मैं शेयर करूंगी ज़बरदस्त सी मटन बिरयानी बनाने का बहुत ही आसान सा तरीका, जिसे आप बिना झंझट बिना परेशानी के पूरे परिवार के लिए बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। बिरयानी के लिए पहले हम मटन तैयार करेंगे। उसके लिए मैंने प्रेशर कुकर में एक बड़ा चम्मच तेल गर्म होने के लिए रख दिया था और तेल अब थोड़ी गर्म हो चुकी है। इसमें हम साबुत गरम मसाले, जिसमें एक तेज़पत्ता, दो बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची और एक दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे और चार से पाँच लौंग भी डाल देंगे। अब इसे हम थोड़ा चटकने देंगे। अब इसमें हम दो बड़े साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। प्याज अब अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब इसमें हम चार टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे और इसे हम मिला लेंगे अब अच्छे से। अब हम गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे और इसमें सारे पाउडर मसाले ऐड करेंगे। वन टीस्पून भर के जीरा powder, one and half teaspoon धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर। मिर्च पाउडर आप अपने हिसाब से डाल लें, जैसा आपको तीखा खाना पसंद हो। वन फोर्थ टी स्पून हल्दी पाउडर और हाफ़ टी स्पून हम इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी ऐड करेंगे। स्वाद अनुसार नमक और इन सबको अब हम अच्छे से मिला लेंगे। अब हम मसाले में वन फोर्थ कप के करीब पानी ऐड करेंगे और मीडियम फ्लेम पे हम मसालों को बिल्कुल अच्छे से भून लेंगे। दस से बारह मिनट हो गए हैं और मसाला भी अब काफ़ी अच्छे से भून चुका है। अब इसमें हम ऐड करेंगे मटन। मैं एक के जी मटन यूज़ कर रही हूँ और इसे मैंने बिल्कुल अच्छे से वॉश करके रख लिया था। अब इसे हम मिला देंगे मसालों के साथ बिल्कुल अच्छे से। मटन को मैंने पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे अच्छे से भून लिया है मसालों के साथ। अब इसमें हम ऐड करेंगे वन फोर्थ कप फेंटा हुआ दही और इसे हम मिला लेंगे। और इसके लिए आप ज़्यादा खट्टे दही का इस्तेमाल नहीं करेंगे, हो सके तो फ्रेश दही का ही यूज़ करें। और देखिए अब लगभग सात से आठ मिनट के बाद मटन से काफ़ी सारा पानी रिलीज़ हुआ है। हम इसमें पानी ऐड नहीं करेंगे। अब हम प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसमें दो सीटी लगाएंगे। अगर आपके मटन से पानी रिलीज़ नहीं होता है तो आप इसमें हाफ़ कप के करीब पानी ऐड कर दें। दो सीटी अब इसमें आ चुकी है और इसका सारा प्रेशर भी निकल चुका है। अब इसे हम खोल कर चेक कर लेते हैं। अब हम फिर से गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे। मटन काफ़ी अच्छे से गल चुकी है। मीडियम टू हाई फ्लेम पे हम इसके सारे पानी को अच्छे से ड्राई होने तक भून लेंगे।
और देखिए अब इसका सारा पानी काफ़ी अच्छे से ड्राई हो चुका है और mutton भी बिल्कुल अच्छे से भुन गई है। अब इसमें हम वन फोर्थ टी स्पून गरम मसाला पाउडर डालेंगे, बारीक कटी हुई धनिया पत्ती। गैस का फ्लेम अब हम ऑफ़ कर देंगे और इसे अच्छे से मिलाकर साइड में रख देंगे और चलते हैं हम अपने नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब हम biryani की लेयर लगाएंगे। तो जिस बर्तन में भी आपको mutton biryani की लेयर लगानी हो उसमें सबसे पहले हम mutton की लेयर लगाएंगे और अब इस पे हम चावल की लेयर लगाएंगे। खिले खिले चावल बनाने का तरीका आप मेरे mutton dum biryani की वीडियो में देख सकते हैं, वो भी बहुत ही लाजवाब biryani है। आप उस रेसिपी को ज़रूर देखें, मैं एंड स्क्रीन पे वो वीडियो लगा दूंगी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिंक भी शेयर कर दूंगी। अब इस पे हम लगाएंगे बॉईल किए हुए आलू। इस आलू को तैयार करने का तरीका है कि आप आलूओं को पहले छील कर दो-दो टुकड़ों में काट लें। उसके बाद पानी में ही हम नमक, हल्दी और मिर्च डालकर इसे बॉईल करेंगे। अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे, स्लिट्स में कटी हुई हरी मिर्च। अब हम फिर से इस पे चावल की लेयर लगाएंगे। अब एक लेयर और हम mutton की लगाएंगे। अब इस पे हम पुदीना पाउडर स्प्रिंकल करेंगे। अगर आपके पास फ्रेश पुदीने के पत्ते हों तो आप वो भी डाल सकते हैं। अब हम डालेंगे इस पे फ्राइड अनियंस। थोड़ा सा हम जायफल पाउडर स्प्रिंकल कर देंगे, इससे काफ़ी अच्छी खुशबू आएगी biryani में। और अब हम एक लास्ट लेयर चावल की लगा देंगे। ऊपर से थोड़े और फ्राइड अनियंस डालेंगे, बारीक कटी हुई धनिया पत्ती, फूड कलर ये ऑप्शनल है, अगर आप पसंद करते हो तो आप डालें, वरना आप बिना फूड कलर के भी इसे बना सकते हैं। अब इसके चारों तरफ हम घी डाल देंगे। आप घी के जगह पे ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर घी से काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। अब इसे हम बिल्कुल अच्छे से कवर कर देंगे और पाँच मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पे डायरेक्ट गैस पे रखेंगे। पाँच मिनट के बाद अब हम गैस पे एक मोटे तले का तवा रख देंगे और इसे बिल्कुल अच्छे से गर्म होने देंगे। और अब इस पे हम biryani वाला जो बर्तन है वो रख देंगे और गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। इसे हम दस मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे दम करेंगे। दस मिनट हो गए हैं, चलिए हम इसे खोलकर चेक कर लेते हैं। और देखिए ये हमारी बहुत ही बेहतरीन biryani बनकर तैयार हो गई है। इसमें से काफ़ी अच्छी खुशबू भी आ रही है। इसमें हमने फूड कलर डाला है ऊपर में, इसलिए इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं।
तो चलिए अब इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। biryani को हम हमेशा साइड से और एक चौड़े चम्मच से ही खोलेंगे। आप कभी भी biryani को बीच से ना खोलें। और देखिए ये कितनी अच्छी गर्मा गर्म खिली खिली biryani बनकर तैयार हुई है। मैं इसे मिट्टी की हांडी में सर्व कर रही हूँ। तो लीजिए हमारा आज का गर्मा गर्म ज़बरदस्त सा मटन बिरयानी बनकर तैयार है। आप भी अपने घर पे इसे ज़रूर बनाकर ट्राई करें और मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताएं आपको आज की रेसिपी कैसी लगी। और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि मेरे हर वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।